Hello friends, UK knitting में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान प्रोजेक्ट शेयर करने जा रही हूँ। ये प्रोजेक्ट हमारा बेबी Cap का है। ये Cap हमारी छः महीने के बच्चे से लेकर एक साल के बच्चे को आएगी और बन के देखिए बहुत ही खूबसूरत हमारी ये Cap आई है और बनाने के लिए भी बहुत ही आसान हमारी ये Cap है। अब देखिए यहाँ पे इस Cap की लेंथ देख लेते हैं कि कितनी है। तो देखिए यहाँ पे हम इंच टेप की सहायता से देखिए Cap की लेंथ देखेंगे तो ये Cap हमारी टोटल सात इंच की बनी है। ये देखिए दोस्तों, आप मुझसे फेसबुक और इंस्टा में भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, अब सबसे पहले हम फंदे डाल लेंगे अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से। तो यहाँ पे हमने बयासी फंदे डालें, यानी कि 82 फंदे हम यहाँ पे डालेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम धागे को, जितने हमें फंदे डालने हैं उस हिसाब से हमें धागे को फोल्ड कर लेना है। आप देखिए सिंपल फंदे भी डाल सकते हैं, यहाँ पे मैंने डिजाइनर फंदे डाले हैं। अब देखिए जो हमने डिजाइनर फंदे डाले हैं उसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अब देखिए इस तरीके से हम धागे को फोल्ड कर लेंगे, डबल फोल्ड किया धागे को। अब देखिए इस तरीके से ऐसे एक फंदा बना लेंगे। ये हमारा स्टार्टिंग वाला फंदा है, तो इस तरीके से हमने एक फंदा बना लेना है। ये देखिए ये एक फंदा बन गया। अब देखिए जो हमारे फंदे बनेंगे वो डबल बनेंगे। ये देखिए इस तरीके से डबल फंदे आएंगे हमारे। अब देखिए हम यहाँ पे फंदे डालने स्टार्ट करेंगे। एक फंदा हमने डाल दिया। अब देखिए एक बार तो हमें ऐसे अंगूठे के सहारे से ऐसे धागा घुमाना है और ये फंदा बना लेना है इस तरीके से। और देखिए जो धागे का दूसरा सिरा है हमारे धागे का गोले वाला सिरा, इसको हमने इस तरीके से सिलाई के ऊपर ले जाना है और एक फंदा बन बन जाएगा। फिर देखिए ये दूसरी बार धागे को ऐसे करेंगे इस तरीके से और ऐसे सिलाई के ऊपर रखेंगे और ये देखिए ये हमारा दूसरा फंदा बन जाएगा। तो ये जो हमारे फंदे हैं ये जोड़े में आएंगे। ये देखिए फंदे हमारे जोड़े में आएंगे। तो देखिए यहाँ पे हमारे ये चार फंदे हो गए। अब सेम प्रोसेस हम आगे रिपीट करते जाएंगे और 82 फंदे डाल लेंगे। तो देखिए एक बार इस तरीके से धागे को करेंगे, ये एक फंदा बनेगा। एक बार इस तरीके से हम धागे को करेंगे, ये दूसरा फंदा बन जाएगा। इस तरीके से ये हमारे डिजाइनर फंदे आ जाएंगे। एक बार इस तरीके से करेंगे और एक बार इस तरीके से करेंगे। ये देखिए सेम प्रोसेस हम आगे रिपीट करते जाएंगे और 82 फंदे कंप्लीट कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पे हमारे फंदे कंप्लीट हो गए। मैंने सैंपल के लिए डाले हैं तो मैंने यहाँ पे 16 ही फंदे डाले हैं, आपने 82 फंदे डालने यानी कि 82 फंदे डालने हैं। और 82 फंदे डालने के बाद हमने Border बनाना स्टार्ट करना है। तो देखिए ये हमारा फ्रंट साइड है और ये देखिए ये हमारा बैक साइड है, ये हमारा रॉन्ग साइड है और ये फ्रंट साइड है। तो देखिए इस तरीके का हम Border बनाएंगे। यहाँ पे पहला फंदा ऐसे बुन के उतारेंगे, एक फंदा सीधा आ गया, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर एक फंदा हमारा सीधा आएगा, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा आ जाएगा, एक फंदा उल्टा। सेम प्रोसेस हम रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से हमने फर्स्ट रो को कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए ये फंदे हमने एक एक करके बुने इस तरीके से। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। बैक साइड से देखिए सेकंड रो। अब Border की सेकंड रो देखिए, पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड। अब देखिए जो उल्टा फंदा होगा उसको उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे। जो सीधा फंदा होगा उसको हमने सीधा बुन लेना है। सीधे फंदे को सीधा और उल्टे फंदे को उल्टा। ये देखिए एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा। तो देखिए बैक साइड से हमारी Border की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो। अब थर्ड रो को हमने फ़र्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। बैक साइड से जो फोर्थ रो आएगी उसको सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। सेम प्रोसेस को रिपीट करते हुए हमने यहाँ पे सिक्स रोज और बुन के कंप्लीट कर लेनी, यानी कि छः सिलाइयाँ बुन के हम और कंप्लीट कर लेंगे। टोटल हमारी यहाँ पे Border की आठ सिलाइयाँ होनी चाहिए, तो दो ये पहले से हैं और छः सिलाइयाँ बुन के और कंप्लीट कर लेंगे। तो पहले हम यहाँ पे छः सिलाइयाँ और बुन के कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए ये Border की हमने छः सिलाइयाँ और बुन के कंप्लीट कर ली। ये Border की हमारी टोटल आठ सिलाइयाँ बुन के कंप्लीट हो गई। ये देखिए ये बयासी फंदों में हमने Border पैटर्न बना के कंप्लीट कर दिया और ये टोटल हमने आठ सिलाइयाँ बुन के कंप्लीट की। आठ सिलाइयाँ कंप्लीट होने के बाद हमने अब देखिए जो नौवीं सिलाई आएगी इसको हमें सीधा बुनना है। फ्रंट साइड से देखिए जो नाइन्थ रो आएगी उसको हम सीधा बुनेंगे इस तरीके से। नाइन्थ रो को हमने सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी नाइन्थ रो कंप्लीट हो गई। नाइन्थ रो को हमने सीधा बुनते हुए कंप्लीट किया। अब देखिए जो बैक साइड से हमारी टेंथ रो आएगी उसको हम बैक साइड से उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। पहला फंदा उतारेंगे और देखिए बैक साइड से हमने टेंथ रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे और बैक साइड से अपनी टेंथ रो कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए बैक साइड से हमारी टेंथ रो कंप्लीट हो गई। टेंथ रो को हमने उल्टा बुनते हुए कंप्लीट किया। अब देखिए फ्रंट साइड से इलेवेंथ रो, अब इलेवेंथ रो को हमने नाइन्थ रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। अब देखिए जो हमारी इलेवेंथ रो आएगी, थर्टीन रो आएगी और फिफ्टीन रो आएगी उसको हमने नाइन्थ रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। और बैक साइड से देखिए जो हमारी ट्वेल्थ रो आएगी, फोर्टीन रो आएगी और सिक्सटीन रो आएगी उसको हमने टेंथ रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। सेम प्रोसेस को नाइन्थ और टेंथ रो का सेम प्रोसेस को रिपीट करते हुए हम यहाँ पे छः सिलाइयाँ बुन के और कंप्लीट कर लेंगे। छः सिलाइयाँ और बुन के कंप्लीट कर लेते हैं पहले।
ये देखिए यहाँ पे हमने ये छः सिलाइयाँ और बुन के कंप्लीट कर दी। टोटल ये सीधी सिलाइयाँ हमारी आठ सिलाइयाँ हो गई। अब देखिए आठ हमारी Border की सिलाइयाँ हो गई और आठ हमारी ये सीधी सिलाइयाँ हो गई। तो टोटल हमारी यहाँ पे सोलह सिलाइयाँ बुन के कंप्लीट हो गई। सोलह सिलाई कंप्लीट करने के बाद देखिए अब फ्रंट साइड से देखिए हमने इन फंदों को डिवाइड कर लेना है। अब इन फंदों को हम सिक्सटीन के मल्टीपल में डिवाइड करेंगे और इन फंदों को हम पांच भागों में बांट लेंगे। सोलह के मल्टीपल में हमने फंदों को डिवाइड कर लेना है, इन फंदों को हमने पांच भागों में बांट लेना है और दो फंदे हमारे एक्स्ट्रा होंगे। तो देखिए यहाँ पे हम अब पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए सेवनटीन रो फ्रंट साइड से पहला फंदा उतारेंगे, ये पहला फंदा एक्स्ट्रा है। अब इसके बाद हमने सोलह फंदे सीधे बुन लेने, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह और सोलह। ये देखिए ये सोलह फंदे हमने बुन दिए। अब सोलह फंदों में हम पहले पैटर्न बना लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने अब सिलाई को पलटा लेना है इस तरीके से। ये देखिए अब देखिए यहाँ पे हमने दो फंदे एक साथ बुन लेने, दो का एक करेंगे रॉन्ग साइड की तरफ से, ये दो का एक किया। फिर देखिए नेक्स्ट फंदे उल्टे बुनेंगे, उल्टा आ जाएगा, ये लास्ट का फंदा उल्टा आ गया। अब देखिए फ्रंट साइड से, अब देखिए जो पहला फंदा है इसको हमने ऐसे उतार लेना है और देखिए नेक्स्ट फंदा ऐसे उतारेंगे। अब देखिए जो नेक्स्ट फंदा हमने ऐसे उतारा, इसके ऊपर से उतार के इस फंदे को इस तरीके से यहाँ पे स्लिप कर देंगे। इस फंदे को हमने यहाँ पे स्लिप कर देना है और देखिए नेक्स्ट हमने ये दो फंदे एक साथ बुन लेने। अब देखिए नेक्स्ट हम दो फंदे एक साथ बुनेंगे इस तरीके से। ये देखिए ये दो का एक कर दिया। अब देखिए नेक्स्ट फंदे सीधे बुनेंगे।
और लास्ट का फंदा ऐसे ही बिना बुने उतार लेंगे। फिर देखिए यहाँ पे हम सिलाई पलटाएंगे और देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदे एक साथ बुन लेने, एक और दो, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे। ये दो का एक किया और देखिए नेक्स्ट फंदे हम उल्टे बुन लेंगे। लास्ट का फंदा हम बिना बुने उतार लेंगे। ये देखिए, अब देखिए फ्रंट साइड की तरफ से, अब देखिए दो फंदे हम एक साथ बुनेंगे। ये पहला फंदा उतारा, इसको पलटा के ऐसे लेफ्ट नीडल में डालेंगे और दोनों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे, दो का एक हो गया। अब देखिए नेक्स्ट फंदे हमने सीधे बुन लेने। ये लास्ट का फंदा हमने बिना बुने उतारा। ये देखिए अब यहाँ पे हम सिलाई ऐसे पलटा लेंगे रॉन्ग साइड की तरफ के लिए। अब देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदे एक साथ बुनने, दो का एक करेंगे, दो का एक किया। अब देखिए नेक्स्ट फंदे हमने उल्टे बुन लेने। और लास्ट का फंदा हम बिना बुने उतार लेंगे। अब देखिए फ्रंट साइड की तरफ से, अब फ्रंट साइड की तरफ से देखिए दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे, ये दो का एक किया, ये देखिए इस तरीके से। और देखिए नेक्स्ट फंदे हमने सीधे बुन लेने। ये देखिए लास्ट का फंदा हमने बिना बुने उतारा। अब देखिए रॉन्ग साइड की तरफ से, रॉन्ग साइड को हमने सिलाई पलटाई और दो फंदे हम एक साथ बुन लेंगे, दो का एक करेंगे और नेक्स्ट फंदे हम उल्टे बुन लेंगे।
लास्ट का फंदा हमने बिना बुने उतार लेना है। फिर देखिए फ्रंट साइड की तरफ से ऐसे हमने सिलाई पलटा दी और दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे, ये देखिए, और नेक्स्ट फंदे हम सीधे बुन लेंगे। फिर लास्ट का फंदा हमने बिना बुने उतार लेना है। अब देखिए यहाँ पे हम सिलाई पलटाएंगे रॉन्ग साइड की तरफ को। अब देखिए नेक्स्ट हम दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे, ये दो का एक हो गया। अब देखिए नेक्स्ट फंदे उल्टे बुन लेंगे और लास्ट का फंदा हम बिना बुने उतार लेंगे। अब देखिए फिर सिलाई पलटाएंगे राइट साइड की तरफ के लिए और देखिए दो का एक कर लेंगे, दो फंदे हमें एक साथ बुन लेने, दो का एक करेंगे और नेक्स्ट फंदे हमने सीधे बुन लेने। लास्ट का फंदा ऐसे ही बिना बुने उतार लेंगे। अब देखिए सिलाई पलटाएंगे रॉन्ग साइड की तरफ के लिए, फिर दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे, ये दो का एक किया। फिर देखिए नेक्स्ट फंदे उल्टे आ जाएंगे। लास्ट का फंदा हमने बिना बुने उतार लेना है। फिर सिलाई पलटाएंगे। फिर देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदे एक साथ बुनने, दो का एक कर लेंगे, फिर दो फंदे सीधे आ जाएंगे और एक फंदा बिना बुने आ जाएगा। फिर सिलाई पलटाएंगे रॉन्ग साइड की तरफ को। अब नेक्स्ट हम दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे, ये दो का एक किया, एक फंदा उल्टा बुनेंगे और एक फंदा हम बिना बुने उतार लेंगे। फिर सिलाई पलटाएंगे राइट साइड की तरफ को।
अब देखिए, ये देखिए, ये दो फंदे हमें एक साथ बुन लेने हैं इस तरीके से। फिर देखिए इस फंदे को हमने लेफ्ट नीडल में उतारना है और देखिए जो लेफ्ट नीडल में पहले से एक फंदा है इसको ऐसे राइट नीडल की सहायता से इसके ऊपर उतार के ऐसे स्लिप कर देंगे इस तरीके से। ये देखिए, ये देखिए इस तरीके से हमारा यहाँ पे ये पैटर्न बनके कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट हमने यही प्रोसेस आगे सोलह फंदों में रिपीट करना है। सोलह फंदों में फिर ये पैटर्न कंप्लीट हो जाएगा, तो फिर नेक्स्ट हम इसको सोलह फंदों में रिपीट करेंगे।
अब देखिए ये वाला धागा हमने यहाँ पे ऐड कर लेना है। तो देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पे इस धागे को ऐड कर लेना है और पहला फंदा बुन लेंगे। इस धागे को भी हम यहाँ पे साथ में लपेटते हुए आगे ले जाएंगे और देखिए सोलह फंदे सीधे बुनेंगे। दो हो गए, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह और सोलह।
अब देखिए सोलह फंदों पे फिर हम इस पैटर्न को रिपीट करेंगे। इस तरीके से हमने इस पैटर्न को पांच बार रिपीट करना है। तो देखिए एक हो गया, ये दो, और आगे हम तीन बार और इसी प्रोसेस को रिपीट करेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमारी ये पांच पत्तियां बन के आएंगे। तो पहले हम इस तरीके की पांच पत्तियां बना के कंप्लीट कर लेते हैं, सेम प्रोसेस को रिपीट करते हुए।
ये देखिए ये हमारा पैटर्न बनके कंप्लीट तैयार हो चुका है। एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये देखिए ये पांच पत्तियां बना के हमने कंप्लीट कर दी। अब देखिए ये पैटर्न कंप्लीट होने के बाद देखिए बैक साइड की तरफ से हमने सेकंड कलर को ऐड कर लेना है। Border को छोड़ के, Border को छोड़ देंगे, जो Border के आठ सिलाइयाँ हैं बैक साइड की तरफ से। और देखिए जहाँ से हमने उल्टा बुनना स्टार्ट किया है यहाँ से हमने ये सेकंड कलर को ऐड कर लेना है और 82 फंदे उठा लेने हैं। अब देखिए सेकंड कलर से हम यहाँ पे बयासी फंदे उठा लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हम सेकंड कलर को ऐड करेंगे। यहाँ पर हमारा सेकंड कलर क्रीम कलर है, आप कोई भी कलर अप्लाई कर सकते हैं।
ये देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पे ये सेकंड कलर को ऐड कर लेना है। ये देखिए पहला फंदा हमने बुन के उतारा, फिर देखिए इस तरीके से हम एक एक करके फंदे उठाना स्टार्ट करेंगे। ये देखिए नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे। ये देखिए एक फंदा उठा लेंगे और साथ में देखिए जो धागा छूटा हुआ है इसको भी आगे लपेटते हुए ले जाएंगे। इस तरीके से हमने एक एक करके फंदे उठाने हैं और उनको बुनते जाना है। ये देखिए ये देखिए इस तरीके से हम फंदे उठाएंगे। अब नेक्स्ट हमने सेम प्रोसेस रिपीट करना है। ये देखिए सेम प्रोसेस को हम रिपीट करते जाएंगे और बयासी फंदे उठा के कंप्लीट कर लेंगे। तो पहले हम यहाँ पे बयासी फंदे उठा लेते हैं। ये देखिए हमने यहाँ पे 82 फंदे उठा के कंप्लीट कर दिए। अब देखिए नेक्स्ट रो, अब देखिए जो नेक्स्ट रो आएगी वो हमारी फर्स्ट रो आएगी। ये हमारा फ्रंट साइड है जिस साइड से हमने ये पैटर्न बनाया है, और देखिए जिस साइड से हमने फंदे उठाए हैं वो हमारा रॉन्ग साइड है। तो पैटर्न वाला देखिए, पैटर्न वाला साइड हमारा फ्रंट आएगा और जिस साइड से हमने फंदे उठाए वो हमारा रॉन्ग साइड आएगा। अब देखिए फर्स्ट रो, पहला फंदा उतार लेंगे और देखिए फर्स्ट रो को हमने सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए ये वाला पार्ट हमारा सीधा आना चाहिए और देखिए ये वाला पार्ट हमारा उल्टा आना चाहिए। सेम प्रोसेस को हम रिपीट करते हुए फर्स्ट रो को कंप्लीट कर लेंगे।
ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हमने सेकंड रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। सेम प्रोसेस हम रिपीट करेंगे और बैक साइड से हम अपने सेकंड रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए बैक साइड से हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो गई। सेकंड रो को हमने उल्टा बुनते हुए कंप्लीट किया। अब देखिए फर्स्ट और सेकंड रो का सेम प्रोसेस हमें आगे रिपीट करना है और टोपी के लेंथ के हिसाब से हमें बुन लेना है। अब देखिए थर्ड रो, फ्रंट साइड से थर्ड रो, पहला फंदा उतारेंगे। अब देखिए पहला फंदा उतारने के बाद देखिए हमने यहाँ से देखिए एक फंदा उठा लेना है। जिस साइड हमारा पैटर्न बना है उस साइड से हमने एक फंदा उठा लेना है और देखिए ऐसे लेफ्ट नीडल में शिफ्ट कर लेंगे। अब देखिए इन दोनों को एक साथ बुन लेंगे, दो का एक कर लेंगे। ये दो का एक किया। अब देखिए नेक्स्ट एक, दो, तीन, चार और पाँच। ये देखिए पांच फंदे हमने सीधे बुन दिए। पांच फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए फिर हम एक फंदा उठाएंगे। इस साइड से हम एक फंदा उठाएंगे जिधर हमने पैटर्न बनाया है फर्स्ट कलर में। तो देखिए यहाँ पे हम एक फंदा उठा लेंगे और फिर इस फंदे को लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे और दो का एक कर लेंगे। ये देखिए फिर हम पांच फंदे सीधे बुनेंगे। ये देखिए पांच फंदे सीधे, फिर हमने एक फंदा उठा लेना है। ऐसे राइट नीडल से एक फंदा उठाएंगे और फिर इसको लेफ़्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे, फिर दो का एक कर लेंगे। ये देखिए सेम प्रोसेस को हमने रिपीट करते जाना है। इस सिलाई सहित हम काउंट करेंगे तो थर्टी टू सिलाइयाँ और बुन के कंप्लीट कर लेंगे, यानी कि हमने बत्तीस सिलाइयाँ बुन के कंप्लीट कर लेना है। इस सिलाई के सहित हम काउंट करेंगे और बत्तीस सिलाइयाँ बुन के और कंप्लीट कर लेंगे। सेम प्रोसेस हमें रिपीट करना है। तो पहले हम बत्तीस सिलाइयाँ बुन के कंप्लीट कर लेते हैं। टोटल हमारी थर्टी फोर सिलाइयाँ होनी चाहिए। तो देखिए दो सिलाइयाँ हमारी पहले से हो चुकी हैं और बत्तीस सिलाइयाँ बुन के हम पहले कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए तो देखिए यहाँ पे हमने सेकंड कलर से टोटल थर्टी फोर सिलाइयाँ बुन के कंप्लीट कर दी। ये देखिए रॉन्ग साइड की तरफ से देखिए जहाँ से हमने फंदे उठाए थे यहाँ से लेके और यहाँ तक ये टोटल हमारी थर्टी फोर सिलाइयाँ बुन के कंप्लीट हो गई, यानी कि चौंतीस सिलाइयाँ बुन के हमने कंप्लीट कर दी। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्टी फाइव रो, अब थर्टी फाइव रो में हमारे फंदे घटने स्टार्ट होंगे, यानी कि हम अपनी Cap को शेप देना स्टार्ट करेंगे। तो देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। अब देखिए नेक्स्ट एक दो तीन और चार, ये चार फंदे हमने सीधे बुने। चार फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए हमने दो फंदे एक साथ बुने, सीधी साइड से सिलाई डालेंगे और दो का एक कर लेंगे। अब देखिए नेक्स्ट हमने पांच फंदे सीधे बुनने, एक दो तीन चार और पाँच, ये पांच फंदे हमने सीधे बुने। अब देखिए फिर हम दो फंदे एक साथ बुनेंगे, सीधी साइड से सिलाई डालेंगे और दो का एक कर लेंगे। ये दो का एक किया। फिर देखिए नेक्स्ट हमने पांच फंदे सीधे बुन लेने हैं, दो तीन चार और पाँच, पांच फंदे सीधे। पांच फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए दो फंदे हम एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है और अपनी थर्टी फाइव रो को कंप्लीट कर लेंगे। पांच फंदे सीधे बुनेंगे, फिर दो का एक कर लेंगे।
ये देखिए, ये फंदे घटाते हुए हमने फ्रंट साइड से थर्टी फाइव रो कंप्लीट कर ली। अब देखिए बैक साइड से थर्टी सिक्स रो, पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हमने थर्टी सिक्स रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए बैक साइड से हमारी थर्टी सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्टी सेवन रो, अब थर्टी सेवन रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और देखिए नेक्स्ट हमने तीन फंदे सीधे बुन लेने, तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो तीन, तीन फंदे सीधे बुने। अब देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदे एक साथ बुनने, ये देखिए जिस जो फंदा हमने पहले घटाया था उसके साथ दूसरा फंदा ऐड करके बुनेंगे। तो देखिए सीधी साइड से ऐसे सिलाई डालेंगे और दो का एक कर लेंगे। ये देखिए फिर देखिए नेक्स्ट हमने चार फंदे सीधे बुनने, एक दो तीन चार, चार फंदे सीधे। फिर हम दो फंदे एक साथ बुनेंगे, सीधी साइड से सिलाई डालेंगे, दो का एक कर लेंगे। फिर चार फंदे सीधे, चार फंदे सीधे बुने, फिर दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे। फिर नेक्स्ट हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। हर सीधी सिलाई में ही हमने फंदे घटाने हैं। ये देखिए सेम प्रोसेस हम रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से हम थर्टी सेवन रो कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी थर्टी सेवन रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से thirty eight row, thirty eight row में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हमने थर्टी एट रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए बैक साइड से हमारी थर्टी एट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्टी नाइन रो, अब थर्टी नाइन रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे और नेक्स्ट हमने दो फंदे सीधे बुनने, दो फंदे सीधे बुने। अब देखिए नेक्स्ट हम दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे, दो का एक किया। फिर देखिए नेक्स्ट हम तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो तीन, तीन फंदे सीधे, फिर दो का एक करेंगे, ये दो का एक कर लेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट यही प्रोसेस रिपीट होगा, तीन फंदे सीधे और दो का एक कर लेंगे, दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे। फिर नेक्स्ट देखिए एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे, दो का एक करेंगे। ये देखिए सेम प्रोसेस हम रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से थर्टी नाइन रो कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी थर्टी नाइन रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से फोर्टी रो, फोर्टी रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हमने फोर्टी रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए बैक साइड से हमारी फोर्टी रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फोर्टी वन रो, अब फोर्टी वन रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, एक फंदा सीधा बुन लेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदे एक साथ बुने हैं तो सीधी साइड से सिलाई डालेंगे, दो का एक करेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट एक, दो, दो फंदे सीधे, फिर दो का एक कर लेंगे। तो सीधी साइड से हमने ऐसे फंदे में सिलाई डालनी है, दो का एक कर लेने, फिर दो फंदे सीधे। अब देखिए नेक्स्ट हम दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे। अब नेक्स्ट सेम प्रोसेस रिपीट होगा, दो फंदे सीधे, फिर दो का एक करेंगे। सेम प्रोसेस हम रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से हम फोर्टी वन रो कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी फोर्टी वन रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से फोर्टी टू रो, अब फोर्टी टू रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हम अपनी फोर्टी टू रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए बैक साइड से हमारी फोर्टी टू रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से forty three row, forty three row में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे और देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदे एक साथ बुने, दो का एक कर लेंगे। ये देखिए अब नेक्स्ट देखिए एक फंदा सीधा आ जाएगा, फिर दो का एक कर लेंगे।
फिर एक फंदा सीधा, फिर दो का एक कर लेंगे, फिर एक फंदा सीधा, दो का एक कर लेंगे, फिर एक फंदा सीधा, दो का एक कर लेंगे। सेम प्रोसेस को रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से हमने 43 रो को कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी 43 रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से 44 रो, 44 रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हमने 44 रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए बैक साइड से हमारी 44 रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से 45 रो, अब 45 रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और नेक्स्ट देखिए एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे। अब देखिए नेक्स्ट हमने दो का एक कर लेना है, दो का एक किया। अब देखिए नेक्स्ट हम फिर दो का एक कर लेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे, दो का एक कर लेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट हम दो का एक करेंगे। फिर नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे, दो फंदों को एक साथ बुनेंगे और एक फंदा बना लेंगे, दो का एक करेंगे, फिर दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे, दो फंदों को एक साथ बुनेंगे और एक फंदा बना लेंगे। ये देखिए दो का एक कर लेना है। फिर लास्ट में चार फंदे सीधे बुन लेंगे। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी 45 रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए लास्ट में हमारे पास यहाँ पे 17 फंदे रह रखे हैं। अब इन 17 फंदों को हम बंद कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे सुई की सहायता से हमने इन 17 फंदों को बंद कर लेना है। पहले हम धागे की कटिंग कर लेंगे। अब देखिए धागे की कटिंग करने के बाद देखिए हमने सुई की सहायता से इन फंदों को बंद करना है। तो देखिए किस तरीके से हम इनको बंद करेंगे, ऐसे सिलाई पलटा लेंगे। अब देखिए एक एक करके इन फंदों को ऐसे सुई में उतार लेंगे। ये देखिए ये देखिए, अब इस तरीके से हमने इन फंदों को सुई में डाल लेना है और देखिए ऐसे ये धागे को खींच लेंगे। धागा हम थोड़ा लंबा ही रखेंगे क्योंकि हमें इसी से सिलाई करनी है। तो देखिए इस तरीके से हमने इन फंदों को, ये देखिए इस तरीके से हम यहाँ पे इस धागे को ऐसे खींच लेंगे। ये देखिए टाइट करके खींच लेना है हमने। ये देखिए, ये देखिए बहुत ही सुंदर हमारी Cap की देखिए शेप आई है, अच्छी फिनिशिंग आई है। देखिए अब देखिए यहाँ पे हम ऐसे पलटा लेंगे, इस प्रोजेक्ट को ऐसे पलटा लेंगे और देखिए इस साइड से हमें अब सिलाई कर लेनी है। तो देखिए इसी धागे से हम यहाँ पे सिलाई करेंगे। अब हम यहाँ पे सिलाई करना स्टार्ट करेंगे। तो एक बार हम इस धागे को ऐसे खींच लेंगे, फिर उसके बाद हम सिलाई करना स्टार्ट कर लेंगे। इस तरीके से देखिए सिंपल सी सिलाई करनी है हमें। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए सेम प्रोसेस को रिपीट करते जाएंगे और यहाँ पे सिलाई करके कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए यहाँ पे हमारी ये सिलाई कंप्लीट हो चुकी है और ये देखिए ये बहुत ही सुंदर हमारी ये Cap बन के आई है। ये देखिए अब देखिए यहाँ पे Cap को और भी सुंदर बनाने के लिए एक छोटा सा फ्लावर बना लेते हैं ऊन से। आप इसको सिंगल कलर में भी बना सकते हैं और डबल कलर में भी बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे तो मैं डबल कलर में बना रही हूँ। तो देखिए किस प्रकार से हम इसको बनाएंगे। ऐसे हमने डबल धागा ले लेना है और देखिए ऐसे उंगलियों के सहारे से ऐसे धागे को फोल्ड कर लेंगे। तो आपको जितना भी बड़ा फ्लावर बनाना है उतनी बार आप इस धागे को फोल्ड कर लोगे। इस तरीके से हम धागे को फोल्ड करते जाएंगे। ये देखिए अब ये धागे को हमने फोल्ड कर दिया और देखिए यहाँ पे हम धागे की कटिंग कर लेंगे। धागे की कटिंग करने के बाद हमने जो धागा हमने ये उंगलियों में रोल किया है इसको ऐसे निकाल लेंगे इस तरीके से देखिए। और देखिए जो धागे का जो सिरा हमने कटिंग किया है इससे देखिए इस रोल को ऐसे फोल्ड करेंगे, ऐसे अंदर डालेंगे धागे को। ये देखिए एक बार लपेट दिया धागे को, फिर एक बार और डालेंगे ऐसे, दो बार हमने धागे को लपेट लेना है इस तरीके से। फिर देखिए यहाँ पे देखिए इस धागे को ऐसे में अंदर डालेंगे इस तरीके से और ऐसे खींच लेंगे। टाइट करके हमने इसको खींच लेना है ताकि ये खुले ना। इस तरीके से हम इसको खींच लेंगे। अब देखिए जहाँ से हमने इस धागे को फोल्ड किया है इस सिरे से हमने इसको कटिंग कर लेना है। इस तरीके से हम इसके यहाँ पे कटिंग कर लेंगे। और ये देखिए यहाँ पे हमारा ये फ्लावर बनके कंप्लीट हो गया। अब इसको हमने टोपी में ऐड कर लेना है। ये देखिए अब देखिए टोपी में जो होल है यहाँ पे देखिए इस डबल धागे को इस टोपी के होल से अंदर डालेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने सुई या सिलाई की सहायता से इन धागों को अंदर डाल लेना है इस तरीके से। देखिए फिर अंदर की तरफ से इसको खींच लेंगे। ये धागा हमने अंदर की तरफ से खींच लिया। अब देखिए यहाँ पे हमने एक नॉट बना लेनी है। ये देखिए इस तरीके से।
अब नॉट बनाने के बाद देखिए यहाँ पे हम सुई की सहायता से सिल लेंगे ताकि यहाँ पे हमारी Cap की अच्छी सी फिनिशिंग आ जाए। इस तरीके से हमें यहाँ पे सिलाई कर लेनी है। और देखिए जो धागा हमने अंदर डाला है इसको भी हमने इस धागे में लपेटते हुए सिल लेना है। इसकी भी हम सिलाई कर देंगे। देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पे सिलाई कर देनी है। और देखिए जो हमारे धागे बच गए इनकी हमें कटिंग कर लेनी। और बनके देखिए हमारी Cap बहुत ही खूबसूरत आ गई है। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.